पिछले 24 घंटे में प्याज की कीमतों में 10 रुपए प्रति केजी इजाफा हुआ और सरकार ने आज से प्याज बेचना शुरू कर दिया है। इस वक्त हम लोग एनसीसीएफ के गोडाउन में हैं, जो मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के अंदर आता है और आप देख सकते हैं ये 50-50 किलो के प्याज के जो बोरे हैं ये यहाँ पर आ चुके हैं और यहाँ से 10 ऐसे पॉइंट्स जहाँ पर रिटेल में इनको बेचा जाता है वहाँ पर ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है और वहाँ पर कंज्यूमर्स के हाथों में सीधे पच्चीस रुपये किलो इस प्याज को बेचा जा रहा है, जिसका मार्केट रेट इस वक्त दिल्ली एनसीआर में पचास रुपए से ऊपर जा चुका है। हमारे साथ यहाँ पर काम करने वाले कर्मचारी हैं, क्या नाम है सर आपका?
गोकुल सिंह।
अच्छा सर, ये कितना यहाँ से अभी तक सामान गया है और कितनी जगहों पर गया है प्याज?
ये हर हमारे गाड़ी में दस पॉइंट पर गया है और एक एक क्विंटल हमने प्याज भेजा हुआ है और ये पच्चीस रुपये के जी प्रति किलो के हिसाब से हम बेच रहे हैं और कल से आज शुरुआत है। अगले नेक्स्ट जैसे जो है हम और आगे इसका जो है व्यवस्था करेंगे।
ये आज सुबह से ही ये शुरू हुआ है प्याज बेचना?
जी सर, आज आज ही से शुरू किए हैं और अब रोज़ के रोज़ हम इसके जो जब तक ये रेट घटता नहीं है तब तक हम जो है ना इसके लगे रहेंगे इस काम में।
और हाँ, दस दस पॉइंट पे अभी तक एक क्विंटल पर प्रति पॉइंट जा चुका है, वहां से रिटेल में जा रहा है,
जी सर। जी, रिटेल वहीं से मतलब वो हमारा रिटेल में बिक रहा है।
रिटेल में बिक रहा है। तो 10 पॉइंट्स हैं दिल्ली में, श्रीनिवासपुरी में है, हौज खास में है, सीजीओ कॉम्प्लेक्स में है और सब जगह यहीं से प्याज जा रहे हैं और इन्हीं प्याज़ों को सरकार कंट्रोल करके पच्चीस रुपये प्रति किलो के रेट पर आधी से भी कम कीमत पर फिलहाल बेच रही है। एक बड़ी राहत सरकार ने फिलहाल लोगों को दे दी है। कैमरा पर्सन मदन प्रसाद के साथ अभिषेक आनंद, दिल्ली, आज तक।